Yashasvi jaiswal, ऋतुराज गायकवाड़ और Ishan Kishan के अर्धशतक के बाद रिंकू सिंह की आतिशी पारी से भारत ने ऑस्ट्रेलिया को दूसरे टी ट्वेंटी मैच में चौवालीस रन से हरा दिया। इस जीत के साथ ही भारत ने पांच मैचों की सीरीज में दो शून्य की बढ़त हासिल कर ली है। भारतीय टीम ने इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में चार विकेट पर 235 रन बनाए, जो टी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत का सबसे बड़ा स्कोर है। जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम एक सौ इक्यानवे रन ही बना सकी। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया की टीम ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला लिया। भारतीय ओपनर yashasvi jaiswal और ऋतुराज गायकवाड़ के बीच 77 रन की साझेदारी हुई। yashasvi jaiswal अलग ही अंदाज में बल्लेबाजी करते नजर आए। उन्होंने 24 गेंद में अपना अर्धशतक पूरा किया। इसके अलावा Ishan Kishan ने भी टी ट्वेंटी करियर का छठा अर्धशतक लगाया। ऋतुराज गायकवाड़ ने भी अर्धशतकीय पारी खेली। कप्तान सूर्य कुमार यादव ने 10 गेंद में 19 रन बनाए। वहीं रिंकू सिंह ने 9 गेंद में 31 रन की विस्फोटक पारी खेली। रिंकू सिंह ने अपनी पारी में 4 चौके और 2 छक्के लगाए। भारत के 236 रन के लक्ष्य के जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम 20 ओवर में 9 विकेट पर एक सौ इक्यानवे रन ही बना सकी। ऑस्ट्रेलिया के लिए मार्कस स्टोइनिस ने 25 गेंद में 45 रन, टिम डेविड ने 22 गेंद में 37 रन और कप्तान मैथ्यू वेड ने 23 गेंद में नाबाद 42 रन की पारी खेली। भारत के लिए गेंदबाजी में प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई ने तीन-तीन विकेट हासिल किए। वहीं अर्शदीप सिंह, अक्षर पटेल और मुकेश कुमार को एक-एक सफलता मिली। तिरुवनंतपुरम में खेले गए मैच में कई रिकॉर्ड्स भी बने। पहली बार भारत के तीन शीर्ष बल्लेबाजों ने एक मैच में अर्धशतक लगाया। इसके अलावा पहली बार तिरुवनंतपुरम में 200 का स्कोर पार हुआ। इससे पहले वेस्टइंडीज ने दिसंबर 2019 में भारत के खिलाफ 173 रन बनाए थे। इसके अलावा भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांचवीं बार 200 या उससे अधिक का स्कोर खड़ा किया। वहीं yashasvi jaiswal ने पावर प्ले में रिकॉर्ड स्कोर बनाया। उन्होंने 25 गेंद में 9 चौके और 2 छक्के की मदद से 53 रन बनाए। उन्होंने 24 गेंद में अपना दूसरा अर्धशतक पूरा किया। इसके अलावा yashasvi jaiswal पहले 6 ओवर में अर्धशतक लगाने वाले तीसरे भारतीय खिलाड़ी बने। वह रोहित शर्मा और लोकेश राहुल के क्लब में शामिल हो गए हैं। भारतीय टीम ने इस मैच में टी ट्वेंटी का पांचवां सबसे बड़ा स्कोर बनाया। भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 20 ओवर में 4 विकेट पर 235 रन बनाए। भारतीय टीम का टी ट्वेंटी में सर्वाधिक स्कोर श्रीलंका के खिलाफ है। साल 2017 में इंदौर में खेले गए मैच में भारत ने श्रीलंका के खिलाफ 20 ओवर में 5 विकेट पर 260 रन बनाए थे। इस वीडियो में इतना ही। खेल जगत और उससे जुड़ी अन्य खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।